अध्याय नव उदाहरण एक प्रश्न चित्र अठारह में ओ ए व ओ बी विप्रीत किरने हैं कूण ए ओ सी व कूण बी ओ सी के माप क्या होंगे हल ओ ए और ओ बी विप्रीत किरने हैं चूणकि कूण ए ओ सी व कूण बी ओ सी रेखी यूग में बनाते हैं इसलिए हम लेख सकते हैं कूण ए ओ सी धन कूण बी ओ सी बराबर एक सो अस्य अंश अब चेत्र में देखिए कूण ए ओ सी बराबर है कूण ए ओ डी धन कूण डी ओ सी धन कूण बी ओ सी बराबर एक सो अस्य अंश कूण ए ओ डी का मान है एकस धन बी संश कूण डी ओ सी का मान है एकस अंश और कूण बी ओ सी का मान है दो एकस अंश बराबर एक सो अस्य अंश दो तीन और एक चार एकस अंश जी यहां पर मिलता है 40 अंश. इसलिए कूण AOC बराबर कूण COD धन कूण DOA चित्र में आप देखे, आप देख सकता हैं कि कूण AOC बराबर कूण COD धन कूण DOA कूण COD का मान है X अंश और कूण DOA का मान है X धन 20 अंश इस तरह से में मिलता है 2X अंश धन 20 अंश X का मान रखने पर 2 गुणा 40 अंश धन 20 अंश या हम इसको लिख सकते हैं कूण AOC बराबर 80 अंश धन 20 अंश इस तरह से में मिलता है कूण AOC बराबर 100 अंश इसके बाद हमें मान निकालना था कूण BOC का चित्र में देखते हैं हम तो कूण BOC बराबर है 2X अंश X का यहां पर मान रखेंगे तो 2 गुणा 40 या हम कह सकते हैं 80 अंश तो इस तरह से कूण BOC बराबर हमें 80 अंश मिलता है तो उत्तर हमारे लिए हो गया कूण AOC 70 अंश और कूण BOC 80 अंश